असलाम अलकुम नाजरीन मैं आपकी शेफ सन जे आज आपके लिए चपली कबाब की रेसिपी लेके आई हूँ और एज यूजल बहुत सिंपल और इजी तरीके से थोड़ी लेंदी जरूर होगी क्योंकि इसमें इंग्रियंस बहुत डलते हैं इंग्रियंस की विज़ा से आपको थोड़ी लेंदी लगेगी लेकिन मैंने कोशिश किया है कि बहुत सिंपल और इजी वे मैं आपको सिखाऊं इंशाल्ला मुझे उमीद है कि यह आप लोगों को बहुत पसंद आएगी तो चलते हैं इंग्रियंस की तरह जी नाजरीन तो हम आपको चपली कवाब बनाना सिखा रहे हैं उसके इंग्रियंस दिखाती हूं सबसे पहले मैंने कीमा लिया है और आप कीमे में देख सकते हैं कि चिकना भी मौझूद है यह इसमें चिकना है चपली कवाब हमेशा थोड़े चिकने गोश्ट के ही बनते ह इसके अलावा जो इसके ड्राइ इंग्रियंस है उसमें यह अनारदाना है जो मैंने कूट लिया है और यह एक टेबल स्पून आदा किलो का है और जब पीमा हमने तेड़ किलो लिया है तो आप इसी हिसाब से इसको हमने तीन टेबल स्पून लिया है लेविल्ट इसके अला हाई है नमक हामने दो टीजबू लिया है हाई लेकिन हम और चीजा इस्तेमाल करते हैं तो उसमें हाफ लेते हैं एक स्पून — उसके लिए मेजर्मैंड — भिल्कुन होता हाफ है के लिए लेकिन हम यहां कि और चीज Is रहे हैं लामन इस्तेमाल कर रहे हैं इसकेलाब अजिन अज्वुमाट स में यह रप टीस्पून जिस मनें हाटकेजी के साथ से लिए मैं आपको आपको अग同 आप किलो का बना हैं क्योंकि मैं तो जाया पर जादा कॉंटिटी बना रहे हूं तो मैं आपको आदा किलो का भी सासाथ बताती जा रहे हूं वैसे यह 1.5 kg है तो इसके साथ से यह 1.5 टी स्पून है यह मीट टेंडराइजर है मैं जहां रहती हूं वहां पर कच्री अवेलेबल नहीं थी होती है आराम से तो मैं इसकी ज अच्छा सॉफ्ट सा हो जाए जूसी सा बने है वरना अक्सर चपली कबाब ड्राय हो जाते हैं इसलिए इसके अलावा ये आप देख सकते हैं अजवाइन है और इसे में थोड़ा सा हाथ से मसल के डालूंगी इस ये बहुत हाजिम होती है ये औप्शनल है मुझे बहुत पसं इसलिए इसमें फ्लेवर बहुत चाथा है अगर आपको ज्वाइन का फ्लेवर अच्छा ना लगे तो आप से स्किप भी कर सकते हैं ये तीन टीश्पून है लेविल गरम मसाला है हाफ टीश्पून के हिसाप से है और ये घेर टीश्पून है हमने यानी वाफ टीश्पून अदा किलो के लिए लाल मिर्च हमने वन टी स्पून ली है वन टी स्पून पतलब लेवल नहीं है यह भर के लिए है वन टी स्पून तो जब हम इसको हाफ पे जाएंगे तो इसको समझें आदी से थोड़ी कम होगी इसके अलावा लाल मिर्च ली है हमने कुटी वी और यह जह है यह दो टेबिल स्पून भर कर है आटा लिया है हमने थ्री टेबिल स्पून यह आप देख सकते हैं चलिए मैं कैमरे के सामने ले आई हूँ कि यह धनिया और जीरा है भुना हुआ और कुटा हुआ तो इसमें जीरा मैंने एक टेबिल स्पून लिया और धनिया जो है मैंने आप दिखा भी रही है है यह धनिया जो है यह दो टेबिल स्पून लिया है लेवल्ट उसी एसाफसे आप जब आदा किलो अगर बनाए तो उसको फिर कम कर सकते हैं यह सब ड्राइ इंग्रिजिएं हैं इसके अलावा जो हमारे चीजें हैं इसमें जैसे मैं आपको खरीब लाकर दिखाऊं तो जादा बेहतर होगा है टेमाटर हैं और यह आप देख सकते हैं कि मैंने इसको स्टेनर पर रखावा है और इसमें से पानी हम इसका जूस निकाल रहे हैं यह बिल्कुर ड्राय होने निकाल दिया है और हमने सॉलिट पीस हमने इसके रखे हैं और यह तीन टिमाटर हैं इस साइस के यह देख सकते हैं मैं इसलिए आपको साइस काटने से पहले का भी बिखा रही हूं इतना बड़ा प्यास हमने तीन ली हैं इस साइस की और यह अंडे वाली जो प्यास होती है वो काटी ही है इसके अलावा हराधनिया हराधनिया मुझे पसंद है जादा तो मैं डाल रही हूँ आप इसको थोड़ा कम भी कर सकते हैं तकरीबन ये एक कप के करीब है जो टेमाटर मैंने आपको बताए ये तीन टेमाटर है इस साइज के और अगर आप हाफ केजी हरा धनिया आपको मैंने बता दिया इसके अलावा लेमन जूस है ये एक टेबल स्पून हाफ केजी के लिए यानि हम तीन टेबल स्पून डालेंगे हरी मिर्च मेरे पास जो थी इस वावेलेबल ये बहुत तेज भी नहीं है और ये जो है अच्छे बड़े साइज की थी त अधर में फीक हरी मिर्चे आती है और बाज जो है बहुत जादा स्पाइसी होती है तो प्लीज हरी मिर्चों का हिसाब ने आपको इसे प्लीजिए प्लीजिए और यह थोड़ा सा अंडा मैंने जिसे फेट के बस बिलकुल प्लेन मैंने इसको ऐसे ही पैन में एक टेबल और उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया गरम था हलका गरम था और फिर मैंने इसको स्क्रमबल किया और जूलावन कर दिया बस यह इतना पकाया है यह टोटल चार अंडे हैं मेरे पास अंडे बहुत बड़े साइस के थे तो मैंने चार अंडे लिए दो अंडे तोड़के उ साथ यह ढाय एंड़ा यह है और wanted i a hat so yeah है इंडिएंस अब 사람들이 की तरीका बताती हूं चैसको कस तरह mix करेंगे थोड़ी सा तरीकिते की आई च्छुक। किया जाता है इसको तो मैं वह आपको बतात जी नाजरीन को मैं सामने ले आई हूँ अब हम सबसे पहले इसमें सारे ड्राइ जो हमारे इंडियन्स है क्योंकि मेजर हुए में है इसमें सबको डालती जाओंगी इसको चखने का तरीका मैं आपको बताओं नमक मिर्च अगर आप चाहें असको जो है अपर अप्राइ करने से पहले बाद लोग अच्छा गोश्ट चख लेते हैं मैं उन नहिर हूँ इसलिए मैं आपको वह तरीका बताऊंगी जो मैं तरीका इस्तिमाल करती हूँ तमाब dry ingredients जो हमारे हैं यह नीट अंडर आइजर था और अजीनो मोठो यह अनारगाना सबसे पहले हम यह dry ingredients में डादेंगे यह धन्या और आटा और यह जो अजवाइन है इसे में थोड़ा सा हाथ पे लेके और इस तरह मसल के डालूँगे इस तरह इसको यह जो मैंने dry ingredients में डाल दिये हैं सबसे पहले हम इसमें liquid में हम इसमें lemon juice तीन टेबिल स्पून हमने lemon juice डाल दिये और इसके अलावा हम इसमें यह वाला अंडा भी शामिल कर रहे हैं अब इसको हम हाथ से भी मसल सकते हैं मिक्स कर सकते हैं लेकिन मैं इसको एक दफ़ा चौपर में घुमाऊंगी चौपर में घुमाने का मकसद भी वता देती हूं कि इससे आपके जो कीमा है उसमें सारे मसाले बहुत अच्छी तरह बाइंड हो जाएंगे उसके बाद हम टेमाटर हरधनिया हरी मेर्च और प्यास शामिल करेंगे वो हम चौपर में नहीं चलाएंगे बाद लोग इसे चौपर में भी चला देते हैं लेकिन मैं आवाइट क और आपको पर दिखा दियों सिर्फ आपने चौपर में डालना है और चौपर को सिर्फ आन करना है जब वो एक अच्छा बड़ा सा सर्कल पूरा करे तो आप बचे बंद करते हैं जी नाजमी ये देखें इस वक्त हमने तमाम ड्राइं इंगिरिन और लेमन का जूस और अं जान लगी तो मैंने स्कों स्टॉप कर दिया बहुत जदा ये और डी मशीन का पीमा था इसलिए इसको बहुत जदा अगर हाथ का पीमा हो या मोटा मशीन से निकलावा हो तो फिर आप उसको जरूर जादा चला लें अब हम इसमें ये चीज़ें पाकी की डालेंगे हरा धन में आप देख सकते हैं कि मैं इसमें डंडियां भी डाल रही हूं जो लोग मेरा चैनल देखते रहते हैं उन्हें पता है कि मैं हर देनी की डंडियां अपनी चीज़ों में जरूर शामिल करती हूं क्योंकि इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है आप चाहें तो इस पाइ पैन में फ्राइब करके चक सकते हैं आपको पता चल जाएगा कि आपको इसमें और किसी चीज़ की जरूरत मतलब इदाफा करना है कि नहीं अंडा प्याज और यह अच्छी तरह हम इस थोड़ा सा दबा लेंगे कि इसमें थोड़ा सा पानी लिए तो इसन में निकल जाए हुआ हुआ है ध लिए दाने से आप देख सकते हैं पानी टपकता और फील भी और है यह देख़े हैं हमें इसमें में बाळब कर देख़o बहुत ज़ צרुते हैं और वो कबाबों का मज़ा हरा पर अब हम इन सब चीजों को मिक्स करेंगे अच्छी तरह जी नाजीन मैंने सब मिक्स कर लिया अच्छी तरह अब मैं आपको दिखाती हूँ ये देखें थोड़ा सा पानी मैंने कटोरी में ले लिया और इसमें मैं इस तरह हाथ को डिप करके और अपनी हदेली को भी कीला कर लिया हाथ बहुत साफ होने चाहिए आपकी इस वक्त अच्छा अब ये आप पिड़ बैंड करता है आपको साइस क्या चाहिए क्योंकि ये टोटली आपके अपने उपर होता है वैसे चपली कबाप बड़े-बड़े ही बनते हैं इस तरह बहुत पतले ना कीजिएगा बहुत मोटे भी ना रखिएगा क्योंकि ये जब तले जाते हैं तो ये थोड़े से उसकरते हैं तो ये और मोटे भी हो जाएंगे लेकिन अगर आप बहुत मोटे कर देंगे तो ये बहुत जादा फ्राई होते वद बहुत मोटे हो जाएंगे और अगर आप इसे पतले कर देंगे तो ये फ्राई होते वद टूर जाएंगे इसी थरा हम इस तरह आप इसका इतना बड़ा साइस भी ले सकते हैं ये देखे हैं एक आपको इस साइस के भी बनते हैं लेकिन इनितला हैंडिल करना मुशकिल होता है ये जो मर्द हजरात बनाते हैं बड़े बड़े हातों के साथ उनके लिए जादा सूटेबल होते हैं बनिजबत टेडी के लिए और ये थोड़े अगर भड़ भी रहे हो तो कोई मसला नहीं होता ये ऐसे ही होते हैं ये देखें प्रोफेशनली अगर आप बाहर जाके खाएं लेकिन बाहरा ये तो मैं आपको दिखा रही थी इसके लिए मैं इतना ही इतना जैसे ये एक खपकी इसमें आजाए इतना बड़ा लें जाधा बहतर है है हैंडिल करना भी आसान होता है आप देख सकते हैं अंड्या को जो हमने थोड़ा सा भेट के डाला है इससे बहुत अ आप अधारे कबाब बना लोगी फिर्वाब को फ्राइब करके दिखाते हूं विचा ये देखिए ना मैं इसको फ्राइब पर रखनी हो और हमें इसको तेज आच पे आच में खासी तेज और तेल जूके पका हुआ है तो मुझे इसकी फिकर नहीं है आच खुप तेज आपाऊंगी विदेखें फॉर्ण पक्ना भी शुरू हो गया तो कि आच बहुत तेज हो इसमें क्यूके हमने मीट अंडराजर डाला हुआ है तो हमें गोष्ट गलाना नहीं है बहुत पतले-पतले हैं बहुत मोटे भी नहीं है बहुत पतले भी नहीं है पतले नहीं है बहुत में पहला डाला था यह बहुत में अक्षर वीजियो की बार पताई है कि अगर हम गोष्ट को हल्की आच से जादा बेश पताते हैं वह जीस रिलीव करेंगें जाए बहुत पतले हैं पतले की अगर भी यह हैं अधी है जो क्यमक मुत बहुत पतले मत कीजिये था हरना फ Similarly रढ़ 안 לק глуб looking लिजे नाजरीन मज़ेदा पिसम के चपली कबाब तयार है इसके साथ आप रायता थोड़ा सा बना लें बहुत पतला ना कीजिएगा थिक सा रायता प्याज मैंने इसमें उपर से टिमाटर नहीं लगाया था ना मुझे जल जाता है फ्राई होते वह तो अच्छा नहीं लग कर दिया आप सर्व करें किसी को तो इस तरह भी कर सकते थे, बगार दो कोई ऐसे बुरे नहीं होते ना, आप इसको चपा दी के साथ पूरी के साहत, तंदूरी नाम के साहत, किसी चीज साहती ही खा सकते हैं, बहुत ही लजीज होते हैं और मुझे उमीद है कि आप ये ट्रा सजेशन है या कोई चीज आपको सीखनी है तो जरूर बताईए कि आप ये सीखना चाते हैं मैं जरूर बताऊंगी ये रेसिपी मेरी और रेसिपी की तरह बहुत एजी है थोड़ी सी लेंदी जरूर है क्योंकि इसमें इंगीडिन्स बहुत कलते हैं तो उसे साथ से वर्णा अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सस्क्राइब नहीं किया तो सस्क्राइब करें ताके और साथ में जो बैल आइकॉन आता है उसको भी क्लिक करें ताके मैं जैसे ही मैं कोई रेसिपी अपलोड करूंगी तो आपको फॉरन नोटिफिकेशन बिल जाएगा इस तरह आप लो रेसिपी डाल रही हूं तो आप लोग जरूर ट्राइए करें इंशाल्ला फिर मिलेंगे नेक्स्ट रेसिपी के साथ अल्ला हाफिज